Hi friends, welcome to insidermantra channel. Don't forget to subscribe my channel. इस वीडियो में बात करेंगे one of the most prestigious university पूरे इंडिया की यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के बारे में, उसके लॉ प्रोग्राम के बारे में। आप जो है 45 डेज में इसका प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं और आसानी से कैसे क्रैक कर सकते हैं, पूरी डिटेल वीडियो इस पर बनाई है मैंने और ये वीडियो काफ़ी हेल्प करेगा आपको। सेक्शन वाइज मैंने बताया है क्या क्या आपको पढ़ने चाहिए। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफ़ी हेल्प हो जाएगा आपके प्रिपरेशन में और आसानी से अभी आप स्टार्ट करने जा रहे हो अपना प्रिपरेशन तो काफ़ी हेल्प करेगा ये आपको। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि one of the most prestigious माना जाता है लॉ प्रोग्राम थ्री ईयर के लिए डीयू का। 2900 अप्रॉक्स सीटें हैं, थ्री सेंटर है, C L C, L C one, L C two. तो आपका जो है काफ़ी जो है सीटें हैं, आप आसानी से क्रैक कर सकते हो। वन ऑफ द बेस्ट है, लेकिन सी एल सी इसका मेन कैंपस जो है, कैंपस लॉ सेंटर जिसे हम कहते हैं फर्स्ट सेंटर, वो बेस्ट है। अब एंट्रेंस syllabus की हम बात कर लेते हैं तो आपके चार सेक्शन रहते हैं इसमें, English language comprehension, general knowledge, current affair, reasoning analytical abilities और legal awareness aptitude. Hundred question per question four mark का होगा। अगर राइट आंसर आएगा तो रॉन्ग आंसर आपने दिया है तो वन मार्क्स डिडक्टेड हो जाएगा। तो बहुत ध्यान से और इंपॉर्टेंट जो आ रहा हो डिट्टो एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर हो वही रिस्पॉन्स देना। अगर नहीं आ रहा है तो बिल्कुल भी उसको टच करने की ज़रूरत नहीं है क्वेश्चन को। अप्रॉक्स अगर 80 क्वेश्चन आप सही कर जाते हो तो आराम से जो है आपका एडमिशन ड्यू में हो जाएगा। ये कीप इट माइंड में रखना अपने। Hundred question, two hour, C B T mode, that mean कि ऑनलाइन ही एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड होगा और इन मीडियम ऑफ जो है पेपर होगा वो इंग्लिश में रहता है। तो ध्यान रखिएगा, one of the best of most prestigious university है यार। अगर एक बार एडमिशन हो गया डेफिनेटली लाइफ चेंजिंग मूवमेंट होगा, क्योंकि यहाँ पे केस बेस्ड स्टडी कराई जाती है जो काफ़ी हेल्प करेगा आपको आगे फर्दर अपने law career में। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं आपके एक एक syllabus डिटेल के बारे में। तो सबसे पहले इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन में, तो यहाँ पे आपको क्या पढ़ना चाहिए, तो पहले हम इंपॉर्टेंट बुक बता देता हूँ मैं। रेन मार्टिन ले सकते हो आप, एस पी बख्शी ले सकते हो, लूसेंट की बुक ले सकते हो। Plus word power made easy जरूर ले लेना है, काफ़ी हेल्प करेगा। इन तीनों को ऊपर मैंने जो बताया, Wren Martin, S P Bakshi, Lucent, इन तीनों में से कोई एक बुक आप ले सकते हो जो आपको जो है पैसे बेस्ट क्वेश्चन और कुछ जो है important fill in the blanks part of speech पढ़ने में काफ़ी हेल्प करेगा। वर्ड पावर मेड ईजी क्यों ज़रूरी है, क्योंकि आपका जो है देखो एक तो इंग्लिश में यहाँ पढ़ाई भी होती है तो ये काफ़ी हेल्प करेगा आपको इंग्लिश इंप्रूवमेंट करने में। अगर इंग्लिश बैकग्राउंड से नहीं हो तो, अगर ऑलरेडी हो तो आप आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। Mostly passage based, comprehension based question आते हैं, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आते हैं आपके, फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे। तो थोड़ा सा अगर आप इंग्लिश बैकग्राउंड से नहीं हो तो प्रैक्टिस मस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो है विदाउट प्रैक्टिस आप जो है इंग्लिश सेक्शन कर नहीं पाओगे। देखो मेरिट में लिस्ट में जगह बनाने के लिए हर सेक्शन को आपको जो है प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा, तभी आप आसानी से सॉल्व कर पाओगे। ये दिमाग में रखना। ये नहीं है कि एक इग्नोर कर दें, इंग्लिश नहीं आ रहा है तो फिर तीन ही सेक्शन फोकस करें, तीन सेक्शन में कहीं भी फिर जो है थोड़ा सा भी क्वेश्चन ट्रिकी कर दिया तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इसीलिए जो है practice must important. Synonym antonym जो है ज़रूर पढ़ना, ये काफ़ी हेल्प करेगा आपको। ये जो है अगर नहीं हो तो कम से कम पाँच पाँच वर्ड का पर डे का बना लो, ये पाँच साइनोनिम पाँच एंटोनिम जो है पढ़ना है, जिससे जो है काफ़ी आपका प्रिपेयर भी हो जाएगा, आसानी से कैसे आप जो है सॉल्व कर सकते हो।
तो अब आपको समझ में आएगा इंग्लिश में आपको मेन क्या टॉपिक है वो ध्यान रखना। अब नेक्स्ट जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक देखते हैं। सेकंड जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो analytical aptitude, to check your analytical skill. यहाँ पे आपको जो है बहुत डीप जो है हार्ड नहीं पूछा जाता है। रीजनिंग आपका जो है कितना एनालिटिकल इंटेलेक्चुअल आप कितने हाई हो, यहाँ पे बस ये जांचा जाता है कि अगर आप जो है लॉ करने जा रहे हो तो आपको मेमोरी आपकी डेफिनेटली शार्प होनी चाहिए, तभी जो है आप जो है अपने केस को, अपने क्लाइंट को सही तरीके से डील कर सकते हो। अदरवाइज़ लॉ में करियर आप बेहतरीन तरीके से सक्सेस, ग्रैंड सक्सेस नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट बात करेंगे। अब आते हैं टॉपिक पे, एनालिटिकल एप्टीट्यूड में पढ़ना क्या आपको। तो देखो दो बुक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आर एस अग्रवाल या अरिहंत। इन दोनों में से कोई एक बुक ले सकते हो। आर एस अग्रवाल बेस्ट है और हमेशा रहा है किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए, रीजनिंग से बेहतरीन बुक इससे कोई नहीं है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या क्या क्वेश्चन आते हैं आपके, रीजनिंग से रिलेटेड ही मोस्ट क्वेश्चन रहेंगे। अरिथमेटिक के बेसिकली जो है टेंथ लेवल तक क्वेश्चन आते हैं, वो भी जो है एक या दो क्वेश्चन रहते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो है रीजनिंग रिलेटेड ही रहेंगे, जिसमें जो है आपके डायरेक्शन, ब्लड रिलेशन, इस तरह के कोडिंग डिकोडिंग, या फिर जो है नंबर सीरीज, या फिर एवरेज से रिलेटेड, या फिर परसेंटेज से रिलेटेड, इससे ज़्यादा मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन नहीं आते हैं। पेपर भी आप चेक कर सकते हो, टेन ईयर का पेपर जो है मेरे telegram channel पे है, वहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। काफ़ी हेल्प करेगा वो आपको प्रिपरेशन में। तो ये ध्यान रखिएगा आपको इसमें इंपॉर्टेंट जो है वो पढ़ना क्या क्या है। तो direction, blood relation, verbal reasoning, जो नंबर सीरीज आता है उसका, नंबर मशीन का, कोडिंग डिकोडिंग, ये इंपॉर्टेंट है ज़रूर। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस मस्ट इंपॉर्टेंट है यार इसके लिए। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर जो है वहाँ सॉल्व नहीं करो, थोड़ा सा ट्रिकी होता है। अदर जो है लॉ एंट्रेंस जो अदर यूनिवर्सिटी कराती है उसकी अपेक्षा डी यू का थोड़ा क्वाइट ट्रिकी होता है, तो ये ध्यान रखिए। एज रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, एवरेज परसेंटेज, सारे डिटेल मैंने बता दी। इतना अगर आपने प्रिपेयर कर लिया तो आराम से आप जो है अगर दस से पंद्रह क्वेश्चन उसके आते हैं तो डेफिनेटली आप जो है बारह क्वेश्चन तो सॉल्व कर ही लोगे, नौ से बारह क्वेश्चन तो डेफिनेटली सॉल्व करोगे, जो काफ़ी हेल्प करेगा आपको मेरिट लिस्ट में जगह बनाने में। तीन सेंटर है, लेकिन सबसे बेस्ट अगर चूज करना हो फर्स्ट प्रेफरेंस आप जो है सी एल सी रखना, सेकंड में लॉ सेंटर टू या वन रख सकते हो, और थर्ड में जो भी आपको चूज करना है रेस्ट जो बचा हुआ है वो आप चूज कर सकते हो। लेकिन बेस्ट सी एल सी है नो डाउट, काफ़ी जो है इंटेलेक्चुअली वहाँ हाई हो जाओगे, काफ़ी हेल्प करेगा। वैसे तो सारे जो है सेंटर बढ़िया है, लेकिन जो है मोस्ट ऑफ द प्रोबेबिलिटी जो है सी एल सी का ज़्यादा वेटेज है, इसीलिए मैं यहाँ बता रहा हूँ आपको। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, वन ऑफ द मोस्ट और सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक किसी भी लॉ एंट्रेंस का, no doubt legal awareness and aptitude. यहाँ पे जो है ड्यू लीगल अवेयरनेस एप्टीट्यूड के क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन पूछता है, तो काफ़ी आपको थॉरली पढ़ना पड़ेगा यार, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर और बहुत ही डीप पढ़ना पड़ेगा। टाइम है आपके पास, अगर जो है पर डे दो से तीन घंटा इसको दे रहा हो ना, काफ़ी हेल्प करेगा। अगर सोनली प्रिपरेशन कर रहे हो पाँच से छः घंटे बहुत हैं पढ़ने के लिए, कोई जो है दस बारह घंटे नहीं पढ़ता है यार, वो शुरुआत में बस कहने के लिए होता है। इससे अच्छा पाँच छः घंटे ईच सेक्शन डिवाइड कर लो, किसको कितना प्रॉपर टाइम देना है, जिसमें आप स्ट्रेंथ आपकी अच्छी है उसमें कम टाइम दो, बाकी जो है जो इसमें स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है उसमें आप जो है प्रॉपर टाइम दो। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या आपको पढ़ना है इसमें, तो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये बिल्कुल इग्नोर मत कीजिएगा, काफ़ी क्वेश्चन आते हैं इससे। सेकंड आपका fundamental rights, fundamental duties, DPSP, article total याद होने चाहिए आपको, कौन सा क्या किसमें बताया गया है। थर्ड आपका जुडिशरी, पार्लियामेंट, इलेक्शन, इससे रिलेटेड, और जो है इलेक्शन में प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट कैसे होता है, एमपी का चुनाव कैसे होता है, ये डेफिनेटली याद रखिएगा। आपके जो है कम से कम पाँच क्वेश्चन इलेक्शन से डेफिनेटली मिल जाएंगे आपको, काफ़ी हेल्प करेगा आपको। बुक्स रिकमेंडेशन की बात करूँ तो एपी भारद्वाज अगर मिल रहा है तो वो ले लीजिएगा, अगर नहीं है आपके पास तो PDF के लिए आप जो है मेरे telegram channel से संपर्क कर सकते हैं, मैं वहाँ आपको भेज दूँगा। या फिर जो है विलेज की बुक ले सकते हैं, लीगल एप्टीट्यूड के लिए बेहतरीन बुक है ये भी, लेकिन फर्स्ट प्रेफरेंस में एपी भारद्वाज रखना क्योंकि ये काफ़ी हेल्प करेगी। एक अकेला बुक आपका जो है, कोई दूसरी बुक आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है लीगल अवेयरनेस के लिए। सारे जो है एंट्रेंस, किसी भी एंट्रेंस का प्रिपरेशन कर रहे हो, डेफिनेटली जो है इस बुक के बाद आपको किसी दूसरी बुक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आसानी से एंट्रेंस एग्जाम क्रैक कर सकते हो आप। और थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है, फोर्थ जो है पार्ट है जो लीगल अवेयरनेस का जो आपको पढ़ना चाहिए वो है रिसेंट न्यूज़, लीगल से रिलेटेड। अवेयरनेस का मतलब यही होता है कि रिसेंट जो है क्या हुआ है। इसमें रिजर्वेशन का सबसे इंपॉर्टेंट है मराठा वाला, तो इसमें बस आप केस याद रखना ना किसका था, Laxmibai Patil versus state of Maharashtra. इससे रिलेटेड फिर फिर इम्पोर्टेंट जो केसेज आए थे फैमिली लॉ से, इस तरह क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द प्रोबेबिलिटी नहीं है। रिसेंट जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इम्पैक्ट डालता है इंडिया पे, वो उसी तरह केस आएंगे, पूरा डीप केस नहीं पूछता है, उसका टेंशन फ्री रहो। इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट याद रखना, कौन कौन से important amendment which can most impact on India, ये ज़रूर याद रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट है, तो पूरा जो है अमेंडमेंट आपको याद होना चाहिए। इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट के लिए आप मेरे telegram channel में संपर्क कर सकते हो, वहाँ पे मैं आपको भेज दूंगा। अब आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट और लास्ट जो है आपका सेक्शन जो है part four, general knowledge and current affair, जहाँ पे जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर इन्हीं दोनों से क्वेश्चन आते हैं। और सबसे ज़्यादा आपको बता दूं मैं, लास्ट सिक्स टू एट मंथ अगर सीए का प्रिपरेशन कर रहा हो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो काफ़ी ज़्यादा आपको इवेंट पूछता है। इवेंट जो है लास्ट मंथ तक का जो है करंट इवेंट पूछ सकता है, तो याद ध्यान रखिएगा, इसको ज़रूर प्रिपेयर कीजिएगा, काफ़ी हेल्प करेगा। वन ईयर की बुक आप मनोरमा ले सकते हो, प्रतियोगिता दर्पण ले सकते हो, अरिहंत की या दिशा, जो भी आपको जहां आसानी से जो बुक मिल रहा है वो ले सकते हो, या फिर जो है ऑनलाइन PDF के माध्यम से पढ़ सकते हो। जीके टुडे है, अड्डा टू फोर सेवन है, जागरण जोश की बुकें आती हैं, बेहतरीन बुक है, वो आप ले सकते हो, काफ़ी हेल्प करेगी। एक बुक आती है सत्तर से रुपये, सौ रुपये में आ जाएगी आपकी, तो इसको अलग से ज़रूर ले लेना आप, काफ़ी हेल्प करेगा ये। मोस्टली जो है आपके famous places, important battle, event जो है वर्ल्ड का भी इंपॉर्टेंट, जैसे वाटरलू का बैटल कब हुआ था या कहाँ हुआ था, फिर जो है या फिर रशियन रिवॉल्यूशन कब हुआ था, इस तरह क्वेश्चन आ सकते हैं।
मोस्टली जो है मॉडर्न हिस्ट्री से पूछता है, अगर क्वेश्चन आता है तो, लेकिन पूछता नहीं है। मॉडर्न देखो जनरल अवेयरनेस ही पूछता है मोस्ट ऑफ द टाइम, और करंट इवेंट ही पूछता है, तो इससे आप अवेयर ज़रूर रहिएगा। सिक्स टू एट मंथ मैंने आपको पहले ही बताया कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रूशियल है, तो इसको इग्नोर बिल्कुल मत कीजिए और आसानी से प्रिपेयर कर सकते हो यार। पर डे जो है दस का भी अगर सेक्शन बना लो, दस दस ही पढ़ने हैं तो बहुत हो जाएगा आपको। 45 डेज़ इनफ है किसी भी प्रिपरेशन के लिए, लॉ एंट्रेंस के लिए। कोई बहुत जो है क्लैट की तरह बहुत डीप नहीं पूछा जाता या पैसेज बेस्ट नहीं आते, इसके आसानी से एक सौ दो लाइन में जो आपके क्वेश्चन रहेंगे उसी में से आपको आंसर देने रहते हैं। बस ये है कि आपकी जो है कंसिस्टेंसी होनी चाहिए पढ़ने की, जो है ये नहीं कि आज पढ़े फिर दो दिन बाद पढ़ेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। और जियोग्राफी से लॉन्गेस्ट, लार्जेस्ट या फिर जो है स्मॉलेस्ट वर्ल्ड या इंडियन दोनों जियोग्राफी से पूछ सकता है, बस इतना ही इनफ है आपके लिए जियोग्राफी में पढ़ने के लिए। इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछेगा, बहुत जो है दिमाग लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। जो इंपॉर्टेंट है वो आप पहले सबसे पहले प्रिपेयर करो, उसके बाद अगर टाइम बचेगा फिर आप जो है किसी और दूसरे पे स्विच करना। इस तरह का बहुत डीप आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मोस्ट ऑफ द देखो सबसे ज़्यादा किस सेक्शन पे ध्यान दो तो आप जो है general awareness, legal aptitude, reasoning and last जो है इंग्लिश सेक्शन। अगर आपका जो है बेहतरीन इंग्लिश है तो फिर आपको जो है एक्स्ट्रा एफर्ट करने की उसमें ज़रूरत नहीं है। जिनका नहीं है उनके लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट तो करना पड़ेगा और मेरिट लिस्ट में जगह बनाना है तो। अब इंपॉर्टेंट टिप्स मेरे तरफ से एक छोटा सा आपके लिए, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो काफ़ी हेल्प करेगा ये। तो सबसे पहले एक न्यूज़पेपर तो ज़रूरी पढ़ो, मोस्टली एक घंटे लगते हैं, अगर सही से पढ़ोगे तब। अगर ऊपर ऊपर भी पढ़ते हो एडिटोरियल मेन या फिर जो है लास्ट पेज जो है इंटरनेशनल का, वो काफ़ी है, इनफ है, तो आधे घंटे लगेंगे आपको। दो फायदे होंगे, एक तो वोकेब इंप्रूवमेंट हो जाएगा, दूसरा जो है करंट अफेयर भी आपका प्रिपेयर होता चला जाएगा। नोट डाउन करते जाओ, आपके नोट्स बंद प्रिपेयर हो जाएंगे, आप जो है एक टाइम पे जो है आपको क्विक रिवीजन में काफ़ी हेल्प करेंगे। और दूसरा सबसे important, solve previous year question paper must important, क्योंकि इसके बिना जो है कोई भी एग्जाम पैटर्न आपको समझ में नहीं आएगा। और सबसे बड़ी बात, इसका पेपर तो अवेलेबल है, आसानी से जो है आप क्रैक कर सकते हो। या अगर जो है आप PDF मोड में नहीं पढ़ना चाहते, बुक के माध्यम से पढ़ना चाहते हो, तो यूनिवर्सल का टेन ईयर जो है DU LLB का पेपर आता है, वो आप ले लो, बहुत इनफ है, काफ़ी हेल्प करेगा वो। पूरा सॉल्व कर जाना जो भी टेन ईयर का पेपर है, काफ़ी विथ टाइम लिमिट सॉल्व करना, क्योंकि टाइम लिमिट से सॉल्व करने से एक तो ये आपको स्ट्रेंथ अपनी पता चल जाएगा और वीकनेस पता चलेगा किस पार्ट पे ज़्यादा ध्यान देना है। ये, ये नहीं सबसे पहले सॉल्व ही करने लगना, पहले पढ़ लेना उसके बाद सॉल्व करना आप। और एग्जाम से कम से कम दस दिन पहले से तो पेपर ज़रूरी सॉल्व करना स्टार्ट कर देना, बहुत हेल्प करेगा आपको जो है अपने एग्जाम प्रिपरेशन में। एंड जो है मॉक टेस्ट आप जो है एनटीए के वेबसाइट पे अवेलेबल है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से जो है सीबीटी मोड में कैसे क्वेश्चन आते हैं, कैसे आपको रिस्पॉन्स करने हैं, या अगर आपको पता नहीं है तो ये आसानी से वहाँ पे समझ सकते हो और जो है अपना क्वेश्चन का स्कोर भी देख सकते हो, वो भी काफ़ी हेल्प करेगा। तो ज़रूर मॉक टेस्ट देना, क्योंकि सीबीटी मोड में ही होता है, एनटीए ही कंडक्ट कराएगा एग्जाम। एक छोटा सा इंपॉर्टेंट कोट्स है मेरे तरफ से आपके मोटिवेशन के लिए, success is not a matter of desire but it's the product of hard work. तो सक्सेस जो है केवल एक सोचने की एक जो है इच्छा शक्ति नहीं है, ये जो है आपके हार्ड वर्क का जो है प्रोडक्ट है। तो डेफिनेटली हार्डवर्क ने नेवर जो है वेस्ट होता है, कभी वेस्ट नहीं हो सकता। उम्मीद करते हैं आपको syllabus पूरी डिटेल पता चल गई होगी, तो आप अपने प्रिपरेशन को अपने बूस्टअप कीजिए और बेहतरीन तरीके से प्रिपेयर होकर क्रैक कीजिए डी यू entrance और जो है बेहतरीन लॉयर बनिए। देश का बहुत ही इंपॉर्टेंट बहुत ज़रूरी है, जुडिशरी में जाना है उसमें भी जा सकते हैं। होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। कोई डाउट या प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में लिख के कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर जो है टेलीग्राम के माध्यम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लिंक सारे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.